नमस्कार, मैं doctor R P Sonkar, associate professor, मनोविज्ञान विभाग, वसंत कन्या महाविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। एक बार फिर आप सभी सम्मानित अभिभावकों और प्रिय विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आज के वीडियो में आप सभी को BHU UG और पीजी एडमिशन से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट्स साझा करूँगा। प्रिय विद्यार्थियों, सबसे पहले अगर हम यूजी एडमिशन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स की बात करें तो मैं आज की वीडियो की सबसे बड़ी बात आपको बता दूं कि BHU UG एडमिशन से संबंधित जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया पिछले कई दिनों से रोकी गई थी, उसे आज शुरू कर दिया गया है। कृपया एक बार फिर से सुने कि BHU UG एडमिशन से संबंधित सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया से शुरू कर दी गई है। जिन जिन विद्यार्थियों का एडमिशन BHU में रेगुलर राउंड फर्स्ट से लेकर के regular round six, regular round eight तक यानी फाइनल राउंड तक हुआ है, यानी जिन लोगों को रेगुलर राउंड फर्स्ट से लेकर के रेगुलर राउंड एट या फाइनल राउंड एट तक में उनको ऑनर्स सब्जेक्ट अलॉट किया गया था, उन सभी विद्यार्थियों को उनके स्टूडेंट पोर्टल पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट से संबंधित प्रक्रिया को पूरा करने का जो मैसेज है, जो सूचना है, उनके पोर्टल पर भेज दिया गया है। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपको बता दूं कि यह सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया आज से ही शुरू की गई है और इसका लास्ट डेट विश्वविद्यालय के तरफ से 20 सितंबर 2023 तक रखा गया है। इसे आप 20 सितंबर 2023 शाम 5 बजे तक कर सकते हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि आप अपने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया को जल्द से जल्द आप पूरा कर लें। एक बड़ी बात मैं आपको ये भी बता दूं कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया इस समय मात्र आ, चार अलग-अलग कोर्सेस में शुरू किया गया है, जिसमें कोर्स कोड 131 यानी बीए आर्ट्स में जारी किया गया है, वहीं सब्जेक्ट कोड 132 यानी बीए सोशल साइंस में यह प्रक्रिया शुरू की गई है, जबकि सब्जेक्ट कोड, आ, कोर्स कोड एक सौ इक्यासी यानी बीएससी मैथ्स ग्रुप में यह प्रक्रिया शुरू की गई है और वहीं कोर्स कोड एक सौ बयासी यानी बीएससी बायो ग्रुप में यह सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया इस समय शुरू आज से की गई है। कृपया इसको एक बार आप फिर से सुन लीजिए कि इस समय चार अलग-अलग कोर्सेज का जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया है वो आज से शुरू की गई है, जिसमें 131, 132, 181, 182 यानी BA arts, BA social science, BSc maths group and BSc bio group में यह सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया से शुरू की गई है। बाकी कोर्सेज में सब्जेक्ट combination allotment की प्रक्रिया बाद में शुरू की जाएगी, जिससे संबंधित नोटिफिकेशन भी आप BHU के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया जाएगा और आपके स्टूडेंट पोर्टल पर भी भेजा जाएगा। मैं आपको ये भी बता दूँ कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अलॉटमेंट की प्रक्रिया पूरा होने के बाद रिमेनिंग फीस या एडजस्टमेंट फीस से संबंधित प्रक्रिया को भी पूरा कराया जाएगा। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि यूजी में सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की प्रक्रिया से संबंधित जो नोटिफिकेशन है वो BHU के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जारी किया गया है। आप BHU के official website B H U online dot A C dot in पर जाकर के इसकी विस्तृत जानकारी आप ले सकते हैं। वहीं पर मैं जल्दी से पीजी एडमिशन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स आपके साथ साझा करूं, आपको बताऊं तो पीजी के सारे सब्जेक्ट्स में लगातार जो रिजल्ट पब्लिकेशन का कार्य है वो पूरा किया जा रहा है, लगातार किया जा रहा है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि लगभग सभी डिपार्टमेंट्स में सभी सब्जेक्ट्स में कम से कम दो से तीन रेगुलर राउंड रिजल्ट पब्लिश किया जा चुका है और वहीं पर कई सारे विभागों में पाँच से छः रेगुलर राउंड जो रिजल्ट पब्लिकेशन का कार्य है वो किया जा चुका है और कई विभागों में जो सीटें हैं वो लगभग फुल हो चुकी हैं और वहीं पर कुछ विभागों में अभी कुछ कुछ सीटें बाकी हैं। जबकि BHU के पीजी कोर्सेज में कुछ सब्जेक्ट्स या कुछ विभाग ऐसे भी हैं जिसमें BHU मेन कैंपस से लेकर के एफिलिएटेड कॉलेजेस को मिला दिया जाए तो उन सभी में मिला करके एक एक विषयों में लगभग 50 से 60 सीटें अभी भी खाली हैं। मैं आपको एक बड़ी बात यहाँ पर बता दूँ कि किसी भी पीजी के सब्जेक्ट में जो उसका कट ऑफ है वह BHU के ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन जारी नहीं किया गया है, इसलिए आपको अपने सब्जेक्ट से संबंधित कट ऑफ की जानकारी चाहिए तो आपको निश्चित रूप से अपने विभाग से संपर्क करना होगा। और साथ ही साथ मैं जाते जाते आपसे विनम्र निवेदन कर दूँ कि आप सभी अपने स्टूडेंट पोर्टल को, आप चाहे यूजी में एडमिशन चाहते हो या पीजी में एडमिशन चाहते हो, यह सप्ताह आप दोनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और नियमित रूप से आप अपने मेल आईडी को और अपने स्टूडेंट पोर्टल को चेक करते रहें। साथ ही साथ BHU के official website B H U online dot A C dot in को भी नियमित रूप से खंगालते रहें। प्रिय विद्यार्थियों, मैंने अपने तरफ से सही और वैध जानकारी देने की पूरी कोशिश की है। फिर भी किसी तरह का सूचना परिवर्तन होता है तो विश्वविद्यालय द्वारा बनाया गया मापदंड ही मान्य होगा, क्योंकि यह BHU के तरफ से कोई आधिकारिक सूचना नहीं है, बल्कि मैंने अपने अनुभवों के आधार पर, लोगों के द्वारा की गई बातचीत के आधार पर, साथ ही साथ जो BHU के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी की गई है सूचना, इन सभी के आधार पर आपको सही जानकारी देने की कोशिश की है। यदि आप विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो BHU के official website B H U online dot A C dot in को भी आप खंगाल सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आपके कोई सवाल है या कोई जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। इससे संबंधित जैसे ही नया कोई अपडेट्स आता है मैं हमेशा की तरह आपके साथ साझा करता रहूँगा। तब तक आप सभी लोग खुश रहें, अपना ख्याल रखें। आप सभी को एडमिशन की बहुत बहुत शुभकामनाएं।